Welcome to new episode of Singh auto zone. दोस्तों, जिस अपडेट का हम या कह सकते हैं जिसके बारे में कमेंट सबसे ज़्यादा आ रहे थे रिगार्डिंग बजाज चेतक के एक्सपेंशन प्लान के बारे में और साथ में उसका जो सेल्स फिगर था उसके बारे में, उसके अलावा एक और बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ bajaj auto से निकल कर आई है, वो भी मैं आज इस अपडेट में आपके साथ शेयर करूंगा। अभी कुछ दिन पहले ही हम बात कर रहे थे कि जो bajaj auto चाकन में नया प्लांट सेटअप कर रही है, 650 करोड़ की इन्वेस्टमेंट कर रही है, वहां पर electric व्हीकल्स के साथ साथ जो उनके ज्वाइंट वेंचर है केटीएम और हस्कवर्ना के साथ, उनसे रिलेटेड बाइक्स भी वहां पर बनाई जाएंगी। बट ज़्यादा फोकस उनका electric व्हीकल्स को सेटअप करने में है, like bajaj chetak electric scooter, उसको मास स्केल पर बनाया जाएगा ताकि उसको ज़्यादा अफोर्डेबल बनाया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा शहरों में उसको लॉन्च किया जा सके। उसी से जुड़ा एक अपडेट, एक कंफर्मेशन आई है जिसको हम एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ कह सकते हैं। राकेश शर्मा जी, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है bajaj auto के, उन्हें एक इंटरव्यू में कंफर्म किया है कि बजाज फेस वाइज जो एक्सपेंशन प्लान है उनके electric सेगमेंट में, electric स्कूटर का, चेतक का, उसको आगे लेकर आएंगे। अंडर फेस वन बजाज चेतक को तीस थर्टी नए शहरों में लॉन्च किया जाएगा और अंडर फेज टू इसको ऑल इंडिया लॉन्च किया जाएगा। हम सब जानते हैं कि जो प्लांट अब काम शुरू होगा चाकन में, तकरीबन अगले साल कह सकते हैं 2021 के लास्ट में इसकी प्रोडक्शन कंप्लीट करने की बात है, 2022 में इसकी प्रोडक्शन शुरू करने की बात प्लानिंग है यहाँ bajaj auto की। तो कह सकते हैं कि 2022 के मिड तक इस तीन थर्टी नए शहरों में इसको लॉन्च किया जा सकेगा। अभी till time till date bajaj Chetak सिर्फ पुणे और बेंगलुरु में ही इसकी सेल अवेलेबल है। जो नए शहर है उसमें जो न्यू दिल्ली, दिल्ली एनसीआर, चेन्नई, हैदराबाद, मुंबई, कोलकाता, जयपुर, गोवा एक्सेट्रा इस तरह के बड़े शहर शामिल होंगे। कुछ उन्होंने सेल फिगर के रिगार्डिंग भी कुछ यहाँ पर क्लैरिटी दी है। उन्होंने कहा है कि पिछले तीन महीनों में तकरीबन 800 यूनिट की सेल हुई है, जो कि दो सिटीज़ के हिसाब से इतना भी बुरा नहीं है, बट इतना उनका सफिशिएंट नहीं है, उनकी प्लानिंग बहुत बड़ी है और उसके लिए प्रोडक्शन को बढ़ाना होगा। अब बढ़ते हैं उस इंटरेस्टिंग न्यूज़ के बारे में जो मैंने आपको शुरू में कहा था। उन्होंने ये भी कहा कि उनकी एक राइवल कंपनी मे बी टीवीएस या होंडा, सुजुकी, यामा, उनमें से किसी एक कंपनी ने इनके दो यूनिट खरीदे और उसको आर एन डी के लिए जापान में भेज दिया, लेकिन बजाज ने उसको ट्रैक कर लिया, जो उसका जीपीएस सिस्टम था स्कूटर में लगा हुआ, उसके थ्रू उसको ट्रैक कर लिया है। नाम उन्होंने नहीं बताए हैं उस कंपनी का, लेकिन अब जब जापान के आर एन डी सेंटर में भेजा तो वो एक यामा हो सकता है, सुजुकी हो सकती है, होंडा हो सकता है, तीनों में ही किसी ने इस पर मतलब वहां जाकर उसको पूरा बैक इंजीनियरिंग करेंगे, उसको खोलेंगे, देखेंगे क्या क्या इस्तेमाल किया गया है, तो अपने आर एन डी के हिसाब से हो सकता है कि कुछ उससे मिलता जुलता स्पेसिफिकेशन के साथ वो अपने प्रोडक्ट को लॉन्च अक्सर करती हैं कंपनीज, ये नया नहीं है। जो राइवल कंपनीज है वो हमेशा उनके प्रोडक्ट खरीद कर उसको खुद को आर एन डी करते हैं, रिवर्स इंजीनियरिंग करती हैं, ये कोई नई बात नहीं है।
बाकी उम्मीद है कि electric स्कूटर के अलावा electric मोटरसाइकिल पर भी बजाज काम करेगा, जो केटीएम के साथ मिलकर ज्वाइंट वेंचर में ये एक नया प्लेटफॉर्म भी बनाया गया है डिफरेंट डिफरेंट पावर उसके साथ। तो उम्मीद है कुछ उससे जुड़ा भी अपडेट बहुत जल्द आएगा। जब भी आएगा आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले आज के लिए इतना ही। धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।